Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ ये आलू मेथी की सब्ज़ी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आलू के साथ ही कॉम्बिनेशन इसका रखा जाता है, आलू और मेथी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको गर्मा गर्म रोटी के साथ खाइए। तो चलिए फिर देखिए कि मैंने किस तरीके से इस रेसिपी को बनाया है। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। I hope आपके लिए हेल्पफुल रहे। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो आलू मेथी बनाने के लिए सबसे पहले हमें मेथी की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे मैंने मेथी को अच्छे से धोकर वॉश करके अच्छे से उसको बारीक बारीक ऐसा चॉप कर लिया है। ये देखिए, दो से तीन बार अच्छे से धो लेते हैं और जो मोटे मोटे डंठल होते हैं उनको हम निकाल देते हैं। और यहाँ पे मैंने अच्छे बारीक तरीके से इसको चॉप कर लिया है मेथी को। तो चलिए आगे की तैयारी भी देखते हैं और किन चीज़ों की हमें ज़रूरत है। तो आलू मेथी बनाने के लिए यहाँ पे कुछ सामग्री ली है मैंने, जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पे मैंने मेथी ली है सबसे पहले। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, आलू को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे थोड़ी सी हींग ली है। नेक्स्ट यहाँ पे ये तीन से चार हरी मिर्च हैं बारीक चॉप की हुई, लहसुन है आठ से दस कलियाँ बारीक चॉप किया हुआ, और यहाँ पे नमक है तो नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है रिफाइंड ऑयल। तो चलिए फिर ये सारी सामग्री हम यूज़ करेंगे आलू मेथी बनाने में। तो नेक्स्ट मैं यहाँ पे तीन सूखी लाल मिर्च भी ऐड कर रही हूँ मेथी में डालने के लिए, और साथ ही साथ मैं इसमें कुछ ड्राई मसाले भी डालूँगी, जैसे आधा चम्मच धनिया पाउडर है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर है और लाल मिर्च पाउडर है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है और गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। और अब जो हमने ऑयल लिया था दो चम्मच उसको ऐड करेंगे। तो ऑयल जैसे ही गर्म हो जाता है तो सबसे पहले हमने जो सूखी लाल मिर्च ली थी उसको हम फ्राई कर लेंगे पहले, और फ्राई करके हम इसको अलग से एक प्लेट में निकाल लेंगे फ्राई करके। तो ये देखिए मिर्च फ्राई हो चुकी है और मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है। तो अभी हम इसको साइड में रख देते हैं। तो अगेन उसी कढ़ाई में हम भाजी बनाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं हींग डाल रही हूँ। Then उसके बाद मैंने यहाँ पर लहसुन की कलियाँ जो चॉप करके रखी थी उसको ऐड करूँगी और इनको हम अच्छे से भून लेते हैं ताकि लहसुन का जो कच्चापन है वो निकल जाए।
तो लहसुन भुन चुका है, अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर दी है। हरी मिर्च को भी हम थोड़ा सा भून लेते हैं। नेक्स्ट इसमें हम डालेंगे आलू, जो आलू हमने चॉप करके रखी हुए थे उसको ऐड करेंगे। तो आलू की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं कि आपको कितने आलू डालना है। तो यहाँ पे आलू डाल दिए हैं मैंने और इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए पहले हम आलूओं को भून लेते हैं। तो एक मिनट हो चुके हैं, अब हम चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एक बार मिक्स कर देंगे आलू को। तो यहाँ पे अब हमने जो भाजी चॉप करके रखी हुई थी उसको ऐड करेंगे। तो मेथी की भाजी हमने डाल दी है और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे आलू के साथ। तो भाजी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है आलू के साथ। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। तो अब हम भाजी को भुनने देते हैं। तो तीन से चार मिनट के लिए हम भुनने देते हैं भाजी को। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और भाजी भी थोड़ी थोड़ी पक चुकी है। बीच बीच में हमें चलाते रहना पड़ता है ताकि ये भाजी है नीचे चिपके ना। तो अब हमने जो ड्राई मसाले लिए थे उनको ऐड करेंगे और अच्छे से भाजी में मिक्स करेंगे और अगेन हम इसको दो मिनट के लिए पकाएंगे फिर से। तो ये देखिए भाजी बनकर एकदम तैयार है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं और भाजी को एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पे आलू मेथी की भाजी को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। गर्मा गर्म आप सर्व कर सकते हैं, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो अब हमने जो यहाँ पे सूखी लाल मिर्च फ्राई करके रखी हुई थी उसको क्रश करके हम इसके ऊपर डालेंगे मेथी के। तो ये देखिए सारी लाल मिर्च मैंने इसके ऊपर डाल दी है। इससे स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है। इसको एक बार मिक्स कर देंगे हम। तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो आलू मेथी बनकर एकदम तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी, और लाइक ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।